हेलो दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel herb yatra में स्वागत है। आज हम आपको मुहासे दूर करने के बारे में बताएंगे। मुहासे की समस्या से काफी लोग परेशान रहते हैं। यह तेलीय त्वचा वाले लोगों में ज्यादा होती है, पर ऐसे कई लोग हैं जिनकी त्वचा तैलीय न होने के बावजूद भी उन्हें मुहासों की समस्या होती है। किशोरावस्था में मुहासे होना स्वाभाविक है। इन मुहासों का इलाज भी संभव है, पर कई बार उस अवस्था को पार करने के बाद भी मुहासों की समस्या बरकरार रहती है। मुहासों से बचाव के लिए ये उपाय करें। गंदे हाथों को चेहरे पर न लगाए, दूध से बनी चीजों का कम उपयोग करें, धूप और प्रदूषित जगहों पर कम जाए, वसायुक्त खाना खाने से बचे, चेहरे पर क्रीम या कॉस्मेटिक न लगाए, भरपूर मात्रा में पानी पिए, पुदीने का इस्तेमाल करें। अपने चेहरे से दाग और धब्बों को दूर करने के लिए आप पुदीने का इस्तेमाल कर सकते हैं। पुदीने में काफी मात्रा में मेंथॉल होता है, जो आपके मुंहासों में जलन को कम कर देता है। आप पुदीने का पेस्ट बनाकर उसमें एक नींबू का रस मिलाएं और मुहासों पर लगाए। तीस मिनट बाद उसे पानी से धो लें। शहद की मुहासे दूर करें। एक चम्मच शहद में नींबू के रस की कुछ बूंदें मिलाएं और इसे चेहरे पर लगाकर 20 मिनट के लिए छोड़ दें, फिर चेहरा धो लें। रोजाना इस्तेमाल आपके दाग धब्बों और मुहासों को कम कर देता है। नींबू का उपयोग। नींबू के कटे छिलके से मुहासों वाली जगह पर रब करें और कुछ घंटों के लिए ऐसा ही छोड़ दें, फिर गर्म पानी से इसे धो लें। आप नींबू के रस में बराबर मात्रा में गुलाब जल मिलाकर भी लगा सकते हैं। टूथपेस्ट। हमारे रोजमर्रा की लाइफ में इस्तेमाल होने वाला टूथपेस्ट भी मुहासे दूर करने के लिए इस्तेमाल हो सकता है। टूथपेस्ट मुहासों की स्वेलिंग दूर करके उन्हें सुखा देता है। रात को सोने से पहले थोड़ा सा टूथपेस्ट मुहासों की बिंदुओं पर लगा लें। सुबह उठकर इसे गर्म पानी से साफ कर लें। आपको दो तीन दिन में ही फर्क नजर आने लगेगा। संतरे का छिलका। संतरे में एसिडिक प्रॉपर्टी और विटामिन सी होता है, जो मुहासों के लिए फायदेमंद है। आप इसके छिलके का इस्तेमाल कर सकते हैं। संतरे के छिलकों को धूप में पूरी तरह से सुखा लें। अब इन्हें पीसकर पाउडर बना लें और उसमें थोड़ा पानी डालकर पेस्ट तैयार करें। इस पेस्ट को अफेक्टेड एरिया में लगाएं और 10 से 15 मिनट के लिए लगा रहने दें। अब चेहरे को गर्म पानी से धो लें। शेविंग टेक्निक। जिन पुरुषों के चेहरे पर पिंपल हों, उन्हें शेविंग के दौरान खास ध्यान देना चाहिए। आप किस ओर शेविंग कर रहे हैं उस पर ज्यादा ध्यान दें, नहीं तो मुहासे फूट गए तो वे खतरनाक रूप ले लेंगे। मुहासों पर कभी प्रेशर न डालें और हमेशा तेज रेजर का यूज करें। बर्फ का इस्तेमाल। पिंपल पर आइस क्यूब रगड़िए और अपने पिंपल पर मुल्तानी मिट्टी, नींबू रस और शहद डालकर पेस्ट लगा सकते हैं। जब यह पेस्ट सूख जाए तब उसे आइस क्यूब से रगड़ कर साफ कर लें। इससे आपका मुहासे दब जाएंगे। चंदन पाउडर। चंदन पाउडर को गुलाब जल के साथ मिलाइए और मुहासे पर लगाइए। इससे पिंपल सूख कर छोटा हो जाएगा। इन उपायों को जब आप अपनाते हैं तो अपना धैर्य बनाए रखें, क्योंकि आयुर्वेदिक तरीके अपना असर धीरे धीरे करते हैं।
अगर आप लगातार यह करते रहोगे तो आपको भी दाग धब्बों से छुटकारा मिल जाएगा और चेहरे में निखार आने लगेगा। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो पहुंचे आप तक सबसे पहले।